हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर ANKUR SARIN, मैं एक डर्मेटोलॉजिस्ट हूँ Defence Colony New Delhi India से। और आज हम बात करने वाले हैं इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले Retinoid के बारे में, जिसका नाम है tretinoin. Tretinoin एक तरीके का विटामिन ए है। ये सबसे प्योर फॉर्म में होता है, इसको बोलते हैं ऑल ट्रांस रेटिनोइक एसिड। ये क्रीम आपको चार एडवांटेजेस देती है। ये ऑयल प्रोडक्शन कम करती है, इन्फ्लेमेशन और acne को रिड्यूस करती है, और इसके साथ साथ आपके सेल्स बनने की प्रक्रिया, आपके स्किन के सेल्स बनने की प्रक्रिया को रेगुलेट करती है। नेचुरली अगर एक क्रीम के इतने सारे बेनिफिट्स हो तो हम सब उसको यूज़ करना चाहेंगे। बट tretinoin एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन मानी गई है, वो इसलिए क्योंकि one to two percent tretinoin cream आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब होती है और लॉन्ग टर्म में ये आपको कुछ SIDE EFFECTS भी कर सकती है। इसलिए डर्मेटोलॉजिस्ट एडवाइस करते हैं अगर आप tretinoin cream को यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट की प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही करें। अगर आप यही सारे एडवांटेजेस अपने स्किन में पाना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपको tretinoin cream का यूज़ करना है। रेटिनॉल्स और ऐसे कुछ रेटिनॉइड्स हैं जो कि आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना यूज़ कर सकते हैं और उनका लॉन्ग टर्म में SIDE EFFECTS भी कम है। आजकल काफ़ी सारे अलग-अलग ब्रांड्स ने रेटिनॉल्स सीरम्स निकाले हैं, आप इनको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोई मेडिकल Retinoid यूज़ करना चाहते हैं तो ओवर द काउंटर में आप एडाप्लिन 0.1% यूज़ कर सकते हैं। ये tretinoin से ज़्यादा सेफ है और लॉन्ग टर्म में ये वो सेम इफेक्ट्स देते हैं जो कि tretinoin cream देती है। फिर भी अगर आपको tretinoin cream डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर ही दी है और आप उसको यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको बताता हूँ कि उसे यूज़ कैसे करें। तो रात को जब आपका सारा काम खत्म हो जाता है और आप सोने के लिए जा रहे होते हैं, तब आप अपना फेस अच्छे से वॉश करें, उसको अच्छे से ड्राई करें। उसके बाद एक पी साइज्ड अमाउंट यानी कि मटर के दाने जितनी tretinoin cream अपने हाथ में लें। उसको चार पार्ट से डिवाइड करें, दो पार्ट अपने चीक पे, एक अपने फोरहेड पे और अपने चिन पे लगाएं। उससे आप अपने फिंगर टिप से स्प्रेड करें और जितना प्रोडक्ट आपके हाथ में लास्ट में रह जाता है उसको आप आईज और माउथ के पास लगा सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि इन एरिया में स्किन थिन होती है तो थिन एरियाज में tretinoin cream कम से कम लगानी चाहिए। Tretinoin cream लगाने के पाँच से दस मिनट बाद आप मॉइस्चराइज कर सकते हैं। कभी-कभी जब आप नेक्स्ट मॉर्निंग उठते हैं tretinoin cream लगाने के बाद आपको थोड़ी ड्राइनेस फील होती है, ये बिल्कुल नॉर्मल है और अगर ऐसा आपको फील हो रहा है तो आप मॉइस्चराइजर और लगा सकते हैं next morning. Tretinoin cream acne में अपना असर छः से आठ हफ्ते में दिखाती है, पिगमेंटेशन में बारह हफ्ते, और अगर आपका एम फाइन रिंकल्स को रिड्यूस करना है तो इसका असर छः आठ महीने में आएगा। तो ये लॉन्ग टर्म एप्लीकेशन है और धीरे-धीरे करके ही आपको इसके बेनिफिट्स आएंगे। अगर हम SIDE EFFECTS की बात करें तो स्किन सेंसिटिविटी, इरिटेशन, ड्राइनेस और कुछ केसेस में Retinoid डर्मेटाइटिस यानी कि पूरे फेस का एलर्जी से भर जाना tretinoin cream के SIDE EFFECTS हो सकते हैं।
विंटर्स में खासकर ये Side Effects के चांसेस ज़्यादा रहते हैं क्योंकि वैसे ही आपकी स्किन थोड़ी सी ड्राई रहती है। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि tretinoin cream बहुत पोटेंट होती है, आपके ब्लड में भी एब्जॉर्ब हो सकती है। इसके लिए हमें ध्यान रखना है कि फीमेल्स में जो कि प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं वो इस ट्यूब का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें क्योंकि इससे आपके बच्चे को नुकसान हो सकता है। बेसिक इन्फॉर्मेशन थी tretinoin cream के बारे में। अगर आप इससे ज़्यादा इसके बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप छोड़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और क्रीम की जो कॉमनली यूज़ हो रही है उसके बारे में बात करूं तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में छोड़ के बता सकते हैं। अगर आपको स्किन और हेयर केयर पे वीडियोस देखना अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं लाता रहूँगा ऐसे ही कई सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए। Thank you.